नमस्कार एंड वेलकम। अक्सर एग्ज़ाम या इंटरव्यू में पूछे जाने वाले सवाल है, ohms law क्या है, ohm k niyam क्या है, what is ohms law। सहज सरल शब्दों में आसान तरीके से मैं आपको ohms law समझाऊंगा, जो आपको हमेशा याद रहेगा, कभी नहीं भूलेंगे। चलिए शुरू करते हैं। Ohms law, what is ohms law या ohm k niyam क्या है। German physics scientist physicist George Ohm, German भौतिक विज्ञानी जॉर्ज ओहम, ओहम ने 1827 में ये बताया कि करंट, वोल्टेज और रेजिस्टेंस का एक खास संबंध है। अभी तक आपने जान, जान लिया आई मतलब करंट, V मतलब वोल्टेज और आर मतलब रेजिस्टेंस। तो करंट, वोल्टेज, रेजिस्टेंस इनके आपस में एक दूसरे से कुछ खास संबंध है, खास रिश्ता है, जो ohms law से हमें जानने को मिलता है। उन्होंने बताया कि करंट ये directly proportional to the voltage और current inversely proportional to the resistance. लेकिन अगर, अगर, अगर अदर कंडीशंस आर कॉन्स्टेंट्स, बाकी सब जो चीज होनी चाहिए वो अगर स्थिर है। आदर्श में क्या आता है? हवा का दबाव, हवा का तापमान, हवा का प्रेशर, हवा में मौजूद जो नमी है, ये सारे चीज़ वो अगर स्थिर है तो ये नियम लागू होगा। आइए इसको थोड़ा विस्तार से समझाता हूँ कि डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसे बोलते हैं, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल किसे बोलते हैं। वोल्टेज, वोल्टेज हम किसी सर्किट में जैसे बढ़ाएंगे तो करंट बढ़ेगा, वोल्टेज बढ़ाने से करंट बढ़ेगा और वोल्टेज घटाने से करंट घटेगा। और इसमें क्या होगा, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल में रेजिस्टेंस जितना बढ़ेगा, किसी भी इलेक्ट्रिकल सर्किट में रेजिस्टेंस जितना बढ़ेगा करंट उतना घटेगा, रेजिस्टेंस जितना घटेगा करंट उतना बढ़ेगा। अगर ohms law आपको कोई पूछता है एग्जाम में या इंटरव्यू में, आप क्या बोलेंगे कि किसी भी इलेक्ट्रिकल सर्किट में अगर बाकी चीज़ स्थिर है, स्थिर क्या, हवा में, हवा में नमी, प्रेशर, तापमान, गैस के परिमाण आदि आदि आदि, अगर वो स्थिर है तो वोल्टेज बढ़ाने से करंट बढ़ता है, वोल्टेज घटाने से करंट घटता है समानुपात से, और रेजिस्टेंस बढ़ाने से करंट घटता है और रेजिस्टेंस घटाने से करंट बढ़ता है। इसको ohm k niyam, ओम के सिद्धांत या ohms law बोलते हैं। इस बात को हम दूसरे तरीके से समझते हैं। यहाँ पे देखिए एक कार्टून बना है जिसमें ये जो एक सक्रिय रास्ता है उसमें से करंट जो है एम्स, करंट जो जाना चाहता है और भी वोल्टेज उसे धक्का मार रहा है और आर रेजिस्टेंस एक रस्सी बांध दिया उसको खींच रहा है। तो ohms law यहाँ इसको यहाँ से कैसे समझेंगे? करंट कितना जाएगा, जितना ये पीछे से धक्का मारने वाला धक्का मारेगा। जब आर स्थिर है तब, आर अगर स्थिर है तो ये वोल्टेज जितना ज़्यादा देंगे करंट उतना ज़्यादा जाएगा। और वोल्टेज स्थिर हो गया, ये कुछ नहीं कर रहा है, तो क्या है, रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस जितना बढ़ा बढ़ाएंगे, ये जितना टाइट करेगा करंट उतना कम जाएगा, और ये जितना कम होगा, ताकत जितना कम लगाएगा रेजिस्टेंस, वो करंट उतना ज़्यादा जाएगा। यही ohms law हमें सिखाता है। ऐसा एक ट्रायंगल यानी त्रिभुज बना लीजिए और उसको ऐसा ही तीन हिस्सों में बांटिए। यहाँ भी लिखिए, यहाँ आई लिखिए, यहाँ आर लिखिए। किसी इलेक्ट्रिकल सर्किट का वोल्टेज निकालना है तो V के ऊपर हाथ रखिए, क्या आ गया, I इंटू आर। अगर करंट पता करना है कि कितना करंट लेना चाहिए तो इसके ऊपर आप इसको ढक दीजिए, वोल्टेज को रेजिस्टेंस से भाग करेंगे तो आपको करंट मिल जाएगा। अगर दो पता है, ये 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 ये, कोई भी दो अगर पता है तो तीसरा पता कर लेंगे ऐसे करके एक को ढक के, मतलब इसके माध्यम से आप वो कैलकुलेशन कर सकते हैं। उम्मीद है कि आप ohms law समझ गए होंगे। तो आपको जब इंटरव्यू वगैरह में पूछा जाएगा कि ohms law क्या है, तो आप क्या बोलेंगे, वातावरण में हवा में नमी, तापमान, दबाव वगैरह अगर स्थिर है तो वोल्टेज करंट के साथ सीधे अनुपातिक या समानुपातिक है और रेजिस्टेंस करंट के साथ वक्रमानुपाती है। उम्मीद है कि आपको ohms law के बारे में समझ में आ गया। अगर आपको ये वीडियो ट्यूटोरियल पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें। मेरे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब बटन को ज़रूर दबाएं। अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले इसके लिए घंटी या बेल को भी क्लिक करें। अगर आप इलेक्ट्रिकल या instrumentation के बारे में कोई भी जानकारी थ्योरी या प्रैक्टिकल में जानना चाहते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट करें। आपका कोई भी डाउट, कोई भी शंका हो या फिर ख़ास टॉपिक के बारे में आप जानना चाहते हैं तो कमेंट करें। अगला वीडियो आपका टॉपिक पर ही होगा।